हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। Babar Azam के फैंस को बड़ा झटका लगा है क्योंकि The Hundred के ड्राफ्ट में जो है Babar Azam को शामिल नहीं किया गया है, किसी भी टीम ने उन्हें साइन नहीं किया है। और इसके बाद, इसके बाद जो है सोशल मीडिया पे Babar Azam ट्रेंड करने लगे, उनके हेटर्स जो है लगातार उन्हें ट्रोल करने लगे कि देखो स्टैट पैडर कहाँ से The Hundred खेलने का सपना देखने लगा वगैरह वगैरह, बहुत सारी बातें हुई। लेकिन इनर बात यह है, मतलब कि अंदर की बात यह है कि Babar Azam को ड्राफ्ट में इसीलिए नहीं लिया गया क्योंकि वह पार्शियली अवेलेबल थे, यानी कि पूरे टूर्नामेंट के लिए अवेलेबल नहीं थे। तो ऐसे में कोई भी फ्रेंचाइज ये चाहता है कि वो उन खिलाड़ियों को ले जो पूरे सीजन के लिए उपलब्ध हो, यानी कि अवेलेबल हो। इसी वजह से रिजवान और Babar Azam जो कि पाकिस्तान के लिए लगातार खेलते रहते हैं और वो इस बीच में अपनी टीम का साथ नहीं छोड़ना चाह रहे थे, इसी वजह से जो है फ्रेंचाइज ने यह फैसला लिया कि भाई हम इन्हें साइन ही नहीं करेंगे, वरना जो ऑडियंस का वोट आया था, जो पब्लिक वोट्स आए थे, वो 25% मतलब कि हिट लिस्ट में टॉप पर थे Babar Azam, कि Babar Azam जो है बिकेंगे ही बिकेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और बाद में ये बताया गया कि पूरे सीजन के लिए जो है अवेलेबल नहीं होंगे Babar Azam, इसी वजह से उन्हें साइन नहीं किया गया। ये अंदर की बात है जो कि निकलकर सामने आई है। वैसे मैं आपको बता दूं कि Babar Azam England में खेलना बड़ा पसंद करते हैं। मुझे याद है समरसेट के लिए जब इन्होंने पहला सीजन 2019 में खेला था टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, तो उस सीजन इन्होंने 550 से ज़्यादा रन कूटे थे, एक शतक चार अर्धशतक था, यानी 50, 150 का स्ट्राइक रेट था इंग्लैंड के उस स्विंगिंग कंडीशंस में, बहुत रन बनाए थे और टॉम बेंटन के साथ ओपन किया करते थे। तो बाबर का ना अच्छा खासा एवरेज है टी ट्वेंटी ओवरऑल और फॉर्मेट में जो है इंग्लैंड में इन्होंने अकेले टोटल 1000 प्लस रन्स भी इन्होंने बनाए हुए हैं और वो भी 145 के अबव स्ट्राइक रेट से। तो अब आप ये समझ सकते हो कि जो खिलाड़ी इंग्लैंड में इतना बढ़िया खेलता हो तो उन्हें इंग्लैंड की कोई भी फ्रेंचाइज क्यों नहीं पिक करेगी, पिक करना ही चाहिए। और काश Babar Azam खेलते The Hundred में तो अच्छा भी लगता देखना। वैसे हिट लिस्ट में तो थे ही और इसी वजह से जो है ट्रेंड भी कर रहे हैं। बाद बाकी देखते हैं। कहा खबर ये भी आ रही है कि Babar Azam जो है बीच में कुछ मैचों के लिए अवेलेबल हो सकते हैं, तो उन्हें पिक किया जा सकता है as a wild card entry के तौर पे। तो कुछ भी हो सकता है, धैर्य रखिए, पेशेंस रखिए, सब कुछ होगा। Babar Azam खेलते हुए भी नजर आएंगे। ठीक है, धन्यवाद।